और दीपावाली के पर्वपर जहां हर घर रोशन हो रहा था तो बहीं एक धर के चराग बोज़ जाने से पूरे गाव में मातम पसर गया। धुर्वी जिले के ग्राम रूदा गाव 12 वर्शी मासून समीर शाहू की किसी अग्यात व्यक्ते ने हद्या कर दी इस मामली में पुलिशने के हाथ अभी भी खाली है और अपराधी पुलिश की गृफ्त से बाहर है दीपावाली से दो दिन पहले समीर शाहू का शब किया था हत्या के बाद मामली में जांच के लिए पुलिश अधिक्षक ने 25 सदस्यों टीम गठित कर जांच देज कर दी पुलिश हत्या से जुड़े सभी बारीकियां से जांच कर रही है लगातार गुमसुदा की तलास की जा रही थी लेकिन दुर्भाग के कुण तरीके से मरामत नहीं कर पाए और समीर साहू का सव दिनांग 24 दस्दोहजार 22 को ग्राम के समीर नरसरी के पास पुर्पार के खेट में बोरी में बना हुआ मिलाद